हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यहाँ पे आज मैं आपके साथ इस वीडियो में इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, यानी कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, उन क्वेश्चंस का डिस्कशन इस वीडियो में करने वाली हूँ। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये सेशन इंडियन हिस्ट्री का। दोस्तों I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। और दोस्तों इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा सेलेक्टिव लिए गए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ है जो आपके ऑल एग्ज़ाम्स यानी कि state level and central level के जो भी एग्ज़ाम्स हैं उन सभी एग्ज़ाम्स में जो मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड, उन सभी क्वेश्चंस का डिस्कशन करूंगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि दोस्तों क्वेश्चन ये है कि वह युद्ध जो भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना में सहायक सिद्ध हुआ, कौन सा था वो युद्ध? तो दोस्तों वो था आपका तराइन का दूसरा युद्ध। ऑप्शन नंबर बी, तराइन का दूसरा युद्ध जो है दोस्तों ये आपका करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर हम बात करें तराइन के दूसरे युद्ध की, ये दूसरा युद्ध कब हुआ था, तो दोस्तों ये जो युद्ध है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था और मोहम्मद गोरी और फ्रेंड्स ये पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार इस क्वेश्चन को एग्जाम में पूछा गया है कि लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी। तो दोस्तों कुतुबुद्दीन को ये उपाधि दी गई थी। कुतुबुद्दीन को लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता था। ऑप्शन नंबर डी लाख बख्श दोस्तों कुतुबुद्दीन आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह मुस्लिम आक्रमणकारी जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने इसको नष्ट किया था। तो आपके सामने ऑप्शंस में है यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन बख्तियार और मोहम्मद बिन कासिम। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा option number C, Mohammad bin Bakhtiyar जो है फ्रेंड्स ये करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पहली मुस्लिम महिला जिसने भारत पर शासन किया।
सबको पता है ये क्वेश्चन कि पहली मुस्लिम महिला शासिका जो थी जिनका नाम था रजिया सुल्तान। ए ऑप्शन रजिया सुल्तान आपका दोस्तों करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला है, निम्न में से किस तोमर शासक ने दिल्ली शहर की नींव रखी? यहाँ पे ऑप्शंस में है अनंगपाल, बी ऑप्शन है वज्रता, ऑप्शन नंबर सी है रुद्रण और डी है देवराज। तो किस तोमर शासक ने दिल्ली शहर की नींव रखी? तो दोस्तों इसका नाम था Anangpal. Option number A Anangpal जो है ये करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तराइन का युद्ध। दोस्तों आप सबको पता है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था और अगर हम प्रथम युद्ध की बात करें तो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध और यहाँ पे ग्यारह सौ बानवे अगर दिया है तो तराइन का द्वितीय युद्ध है। तो इसमें ये पूछा है कि किसने किसको हराया था। तो दोस्तों तराइन का जो युद्ध है वो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। तो दोस्तों इस युद्ध में मोहम्मद गौरी जो है इसने पृथ्वीराज को हराया था। डी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोहम्मद गौरी ने अपने जीते हुए क्षेत्र के प्रशासन के लिए नियुक्त किया था। दोस्तों किसे नियुक्त किया था? ऑप्शंस में है यहाँ पे नसीरुद्दीन, ऑप्शन नंबर बी है इल्तुतमिश, सी है कुतुबुद्दीन ऐबक और डी है मलिक काफूर। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका option number C Qutubuddin Aibak यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान पहली महिला जो कि दिल्ली की गद्दी पर बैठी थी वह किसकी पुत्री थी? दोस्तों ये आपका इल्तुतमिश की पुत्री थी। ऑप्शन नंबर सी इल्तुतमिश यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, किस युद्ध ने मोहम्मद गोरी के लिए दिल्ली पर शासन का मार्ग प्रशस्त किया था? तो दोस्तों आपको बताना है वो कौन सा युद्ध था जिसमें मोहम्मद गौरी जो है उसके लिए दिल्ली पर शासन का मार्ग प्रशस्त किया था। ये था फ्रेंड्स आपका तराइन का द्वितीय युद्ध जो कि मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था और इसमें मोहम्मद गौरी की विजय हुई थी। ग्यारह सौ बानवे में ये युद्ध लड़ा गया था दोस्तों। तो बी ऑप्शन यहाँ पे तराइन का द्वितीय युद्ध जो है ये करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इल्तुतमिश ने कहाँ शिक्षा का केंद्र स्थापित किया था? तो फ्रेंड्स इसने दिल्ली में, इल्तुतमिश जो है इसने दिल्ली में शिक्षा का केंद्र स्थापित किया था। डी ऑप्शन दिल्ली जो है ये फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिल्ली का सुल्तान बनने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था?
दोस्तों ये था आपका नसीरुद्दीन का ऑप्शन नंबर ए नसीरुद्दीन दोस्तों करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसको पृथ्वीराज चौहान ने तराइन के पहले युद्ध में हराया था? दोस्तों पहले युद्ध की बात करिए यहाँ पे तो आपको ये पता होना चाहिए कि तराइन का जो पहला युद्ध है वो किसके किसके बीच में लड़ा गया था। तो दोस्तों सेम जैसा द्वितीय में जिसके साथ लड़ा गया था उसने उसे प्रथम में लड़ा था। तो पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी के साथ लड़ाई की थी इसमें, और दोस्तों इसमें मोहम्मद गौरी हारा था। बी ऑप्शन मोहम्मद गौरी जो है ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को किस युद्ध में हराया था? तो दोस्तों इसने हराया था ग्यारह सौ बानवे के तराइन में, जो कि, जो कि तराइन का द्वितीय युद्ध था। दोस्तों पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हराया था और जो द्वितीय युद्ध हुआ था उसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था। तो आपको याद रखना है ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध हुआ था और ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। तो बी ऑप्शन यहाँ पे ग्यारह सौ बानवे दोस्तों आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस सुल्तान ने खलीफा से शासन का घोषणा पत्र प्राप्त किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स आपका इल्तुतमिश ने। ऑप्शन नंबर ए इल्तुतमिश जो है ये करेक्ट आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, किस सुल्तान ने खलीफा से शासन का घोषणा पत्र प्राप्त किया था? दोस्तों ये किया था आपका इल्तुतमिश ने। Option number B Iltutmish correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, दिल्ली सल्तनत का उद्धारक कौन था? ऑप्शंस में है कुतुबुद्दीन ऐबक, मिनहाज उस सिराज, इल्तुतमिश और गयासुद्दीन बलबन। तो दोस्तों कौन था इसका दिल्ली सल्तनत का उद्धारक फ्रेंड? तो ये थे आपका Ghiyasuddin Balban. Option number D Ghiyasuddin Balban correct answer यहाँ पे होगा। और अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की शुरुआत कब हुई थी? दोस्तों दिल्ली सल्तनत की जो शुरुआत है वो बारह सौ छह ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी बारह सौ छह ईस्वी इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। और अगर हम इसकी बात करें कि इसका अंत कब हुआ था दिल्ली सल्तनत का, तो दोस्तों पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो युद्ध हुआ था बाबर के साथ, कौन सा युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में? पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था दोस्तों। इसके बाद दिल्ली सल्तनत का जो अंत है ये हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में आपका। तो दोस्तों अगर हम बात करें टोटल तीन सौ बीस वर्षों तक दिल्ली सल्तनत का शासनकाल रहा था। तो राइट आंसर होगा इसका बारह सौ छह ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का पहला सुल्तान जो मुद्रा को नियमित प्रचलन में लाया और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित की थी, वो कौन था? तो वो था फ्रेंड्स आपका Iltutmish. Option number A Iltutmish correct answer दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने लौह रक्त की नीति को अपनाया था? दोस्तों इसमें ऑप्शंस में है आपका अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, बलबन और इल्तुतमिश। दिल्ली का कौन सा सुल्तान था जिसने लौह रक्त की नीति को अपनाया था? तो ये था फ्रेंड्स आपका Balban. Option number C Balban correct answer देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदी के सिक्के को किसके कार्यकाल में प्रचलन में लाया गया था? दोस्तों चांदी के सिक्के को आपका इल्तुतमिश के शासनकाल में प्रचलन में लाया गया था। बी ऑप्शन इल्तुतमिश आपका दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस सुल्तान की मृत्यु पोलो या फिर चौगान खेलते हुए हुई थी? तो यहाँ पे ऑप्शंस में है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी ऑप्शन है बलबन, ऑप्शन नंबर सी है इल्तुतमिश और डी है हुमायूं। तो दोस्तों किस सुल्तान की मृत्यु पोलो या फिर चौगान खेलते हुए थी? बहुत इजी क्वेश्चन है, मोस्टली टाइम एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु पोलो या फिर चौगान खेलते हुए हुई थी। नेक्स्ट है, तराइन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच में हुआ था? दोस्तों ये जो युद्ध है ये हुआ था मोहम्मद गौरी के बीच में। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में तराइन का युद्ध हुआ था। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, तराइन का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? दोस्तों क्वेश्चन में आपको तराइन के प्रथम या फिर द्वितीय युद्ध के बारे में कोई मेंशन नहीं किया है, तो आपको इस क्वेश्चन को ऑप्शन के अकॉर्डिंग करना होगा। तो ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो 1526 में जैसा कि आप सबको पता है कि तराइन पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में हो नहीं सकता है। और सी जो तीसरा है ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में दोस्तों तराइन का जो युद्ध है वो दो लगातार ईयर बाय ईयर हुआ था। एक तो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, एक ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। तो बानवे यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, इक्यानवे का ऑप्शन है। तो आप इसके हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि सी ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट आंसर होगा। तराइन का जो युद्ध है वो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था, जो कि तराइन का प्रथम युद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यादव शासकों की राजधानी कौन सी थी? दोस्तों यादव शासकों की जो राजधानी थी वो थी आपका Devgiri. Option number D Devgiri correct answer दोस्तों होगा।
अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ के कीर्ति स्तंभ यानी कि विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों ये जो निर्माण है इसका निर्माण महाराणा कुंभा ने, ऑप्शन बी जो है इसका, महाराणा कुंभा ने 1448 ईस्वी में जो मालवा का सुल्तान था जिसका नाम था महमूद शाह खिलजी, इसको जब युद्ध में पहली बार परास्त किया था दोस्तों, तो उसने इसकी याद में जो उनके इष्ट देव थे विष्णु, उनके दोस्तों यह कीर्ति स्तंभ बनवाया गया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, दिल्ली का सेनापति जिसने सफलतापूर्वक मदुरै पर आक्रमण किया था वो कौन था? दोस्तों वो था आपका Malik Kafur. Option number C Malik Kafur यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा इनमें से एक खान से निकाला गया था। यहाँ पे ऑप्शंस में चार खान दिए गए हैं जिसमें है उड़ीसा, छोटा नागपुर, बीजापुर और गोलकुंडा। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है गोलकुंडा, ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का शासक खिलजी कहाँ का रहने वाला था, कौन था? तो दोस्तों खिलजी जो है वो एक तुर्की शासक था। सी ऑप्शन यहाँ पे तुर्की शासक जो है ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसको द्वितीय सिकंदर के नाम से जाना जाता है? आपके सामने ऑप्शंस में है जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, खुसरो खान और अलाउद्दीन खिलजी। दोस्तों द्वितीय सिकंदर के नाम से अलाउद्दीन खिलजी को जाना जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर हम बात करें कि आपके जो आंसर्स हैं वो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करते चलिए और दोस्तों एंड में आप ये देखिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। आपको इससे क्या होगा कि आपको खुद की प्रिपरेशन का पता चल जाएगा कि आप कौन से लेवल पे हो, आपको कितनी और तैयारियां करनी है। इन सभी चीज़ों के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल पे बने रहिए, ऐसे ही न्यू न्यू वीडियोस की अपडेट आपको देखने को मिलेगी। सो फ्रेंड्स, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा। और वीडियो दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज़ थोड़ा सा लाइक और शेयर तो ज़रूर आप कर ही सकते हो। सो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि बाजार अधिनियम नीति जो है वो किसके द्वारा लागू की गई थी? फ्रेंड्स ये लागू की गई थी आपका अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। सी ऑप्शन अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला है, यात्री जो था दोस्तों इब्न बतूता, ये कहाँ से आया था? दोस्तों इब्न बतूता जो है ये अफ्रीका का जो मोरक्को है वहाँ से दिल्ली आया था। कब आया था? तो दोस्तों 1333 ईस्वी में। अगर हम बात करें कि 1333 ईस्वी में शासन किसका था, तो दोस्तों 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था और उस समय जो मोरक्को का यात्री है इब्न बतूता, ये भारत यानी कि दिल्ली आया था। अगला क्वेश्चन है, दोस्तों रिपीट क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने पहले क्वेश्चन में भी बताया है कि इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था। तो दोस्तों ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में 1333 ईस्वी में ये यहाँ पर आया था। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने खैरात विभाग यानी कि सरकारी अस्पताल और रोजगार दफ्तर बनवाया था? तो फ्रेंड्स ये बनवाया था आपका फिरोज तुगलक ने। Option number A Firoz Tughlaq correct answer देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस दिल्ली सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? तो फ्रेंड्स ये बताया है आपका मोहम्मद बिन तुगलक को। Option number C Mohammad bin Tughlaq यहाँ पे फ्रेंड्स करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किसने सन तेरह सौ उनतीस ईस्वी से 1330 ईस्वी के बीच तांबे के सिक्कों के रूप में मुद्रा चलाई थी? दोस्तों ऑप्शंस में है अलाउद्दीन खिलजी, बी ऑप्शन है गयासुद्दीन तुगलक, सी है मोहम्मद बिन तुगलक और डी है फिरोज तुगलक। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक ने तेरह सौ उनतीस से 30 ईस्वी के बीच तांबे के सिक्के के रूप में मुद्रा चलाई थी। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो एक असफल शासक था, यानी कि वो शासक तो था लेकिन वो असफल था, तो इसका कारण क्या था? तो आपके सामने यहाँ पे चार कारण दिए गए हैं, जिसमें पहला है कि वो पागल था इसलिए असफल था, या फिर वह व्यावहारिक व्यक्ति नहीं था, तीसरा है उसने राजधानी को हस्तांतरित किया था, और चौथा है उसने चीन के साथ युद्ध छेड़ा था। तो क्या होगा फ्रेंड्स इसका राइट आंसर? राइट आंसर है दोस्तों वो व्यवहारिक व्यक्ति नहीं था इसलिए वो एक असफल शासक था। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान का जो दौलताबाद है जिसे मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से हस्तांतरित की थी, दोस्तों वो कहाँ पर स्थित था दौलताबाद? तो फ्रेंड्स ये स्थित था आपका औरंगाबाद में। B option Aurangabad correct answer friends हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का सुल्तान जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था वो कौन था? तो वो था फ्रेंड्स आपका फिरोज तुगलक। दोस्तों फिरोज तुगलक जो है इसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ पर हस्तांतरित की थी? दोस्तों इसने जो है अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी में हस्तांतरित की थी। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से तुगलक वंश के किस सुल्तान ने चांदी के सिक्कों की जगह तांबे के सिक्कों को प्रचलन में लाया था? तो ये था फ्रेंड्स आपका Muhammad bin Tughlaq. B option Muhammad bin Tughlaq right answer देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद हस्तांतरित की थी? दोस्तों कौन सा शासक था? तो ये था आपका Muhammad bin Tughlaq. Option number B Muhammad bin Tughlaq correct answer friend देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश किसके द्वारा स्थापित किया गया था? दोस्तों लोदी वंश जो है ये बहलोल लोदी के द्वारा स्थापित किया गया था। सी ऑप्शन बहलोल लोदी यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, किस युद्ध ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी? मैंने स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन था उसमें इसकी बात कही थी कि भारत में मुगल साम्राज्य की जो नींव है वो कौन से युद्ध से रखी गई थी। अगर आपको याद हो तो आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा कि पानीपत का पहला युद्ध जो कि 1526 ईस्वी में हुआ था, दोस्तों ये युद्ध बाबर के साथ हुआ था। तो बाबर के साथ और कौन था इसमें? बाबर और इब्राहिम लोदी ने इस युद्ध को लड़ा था। तो दोस्तों इसी युद्ध से भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई थी। Option number C correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? दोस्तों इब्राहिम लोदी जो है ये लोधी वंश का अंतिम शासक था। B option Ibrahim Lodi correct answer यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आगरा शहर का संस्थापक कौन था? दोस्तों सिकंदर लोदी जो है ये आगरा शहर का संस्थापक था। D option Sikandar Lodi correct answer यहाँ पे होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस युद्ध के द्वारा दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई? पहला भी बताया मैंने पहले क्वेश्चन में भी। दोस्तों ये है आपका पानीपत का पहला युद्ध जो कि 1526 ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध के द्वारा दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई थी। डी ऑप्शन फ्रेंड्स आपका करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन दिल्ली का अंतिम सुल्तान था? दोस्तों ये थे आपका Ibrahim Lodi. Option number D Ibrahim Lodi correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिल्ली सल्तनत का शासन कब समाप्त हो गया था? दोस्तों ये जो शासन है ये 1526 ईस्वी में समाप्त हो गया था। Option number B 1526 correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? दोस्तों बहलोल लोधी जो है ये लोधी वंश का संस्थापक था। सी ऑप्शन बहलोल लोधी यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये है कि पानीपत का पहला युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो दोस्तों पानीपत का जो पहला युद्ध है ये 1526 ईस्वी में लड़ा गया था। सी ऑप्शन 1526 करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सन 1526 ईस्वी में पानीपत का युद्ध बाबर और किसके बीच में हुआ था? दोस्तों ये जो युद्ध है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। डी ऑप्शन इब्राहिम लोदी दोस्तों आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा, याद रखिएगा इब्राहिम लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो किस वर्ष हुआ था? बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इजी है, आप सबको ये पता है कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष में हुआ था। तो 1526 ईस्वी में। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों ये जो स्थापना है अलाउद्दीन हसन के द्वारा बहमनी साम्राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने हम्पी और तिरुपति मंदिर के सामने राय गोपुरम स्मारकों का निर्माण किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स आपका कृष्णदेव राय ने। Option number B Krishnadeva Raya correct answer देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न में से किसने तुंगभद्र दोआब के लिए लड़ाई नहीं लड़ी थी? दोस्तों क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, नहीं लड़ी की यहाँ पे बात किया है, तो ये था आपका गोलकुंडा और अहमदनगर साम्राज्य। Option number C correct answer दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर शासकों में से सबसे प्रसिद्ध शासक किसे माना जाता है? दोस्तों ये माना जाता है आपका कृष्णदेव राय को। ऑप्शन नंबर ए कृष्णदेव राय दोस्तों करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर का मध्यकालीन शहर वर्तमान में दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों ये जो वर्तमान में हम्पी के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन हम्पी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। दोस्तों इसकी जो स्थापना है, दो भाई थे जिनका नाम था हरिहर और बुक्का, उन्होंने मिलकर इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट है, विजयनगर के शासकों ने किस भाषा को बढ़ावा दिया था? दोस्तों ये दिया था आपका तमिल, तेलुगु और संस्कृत को। सी ऑप्शन तमिल, तेलुगु और संस्कृत यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय के समकालीन कौन था? दोस्तों ये थे आपका Babur. Option number C Babur correct answer यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस नदी का नाम बताइए जिसके किनारे विजयनगर शहर बसा हुआ है। फ्रेंड्स ये है आपका तुंगभद्र नदी। ऑप्शन नंबर डी तुंगभद्र नदी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बहमनी राजाओं की राजधानी कौन सी थी? तो यहाँ पे ऑप्शंस में है गुलबर्ग, बीजापुर, हम्पी और आगरा। तो बहमनी राजाओं की राजधानी कौन सी थी फ्रेंड्स? तो ये थी आपका Gulbarga. Option number A Gulbarga correct answer दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय का मित्रतापूर्ण संबंध किससे था? तो ये था फ्रेंड्स आपका पुर्तगाल से। ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाल करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, विजयनगर साम्राज्य का अवशेष पाया गया था। दोस्तों ये जो अवशेष है वो हम्पी में पाया गया था, जो कि सी ऑप्शन है यहाँ पे हम्पी करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मुस्लिम शासक चांद बीबी किस साम्राज्य से संबंधित थी? दोस्तों चांद बीबी जो है ये अहमदनगर से संबंधित थी। ऑप्शन नंबर सी अहमदनगर आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय ने हम्पी में कृष्णा स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया जो वर्तमान में दोस्तों किस राज्य में स्थित है? कृष्णा स्वामी मंदिर किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये कर्नाटक में स्थित है। आपका option number A Karnataka correct answer दोस्तों है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध कब लड़ा गया था? दोस्तों तालीकोटा का जो युद्ध है वो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। ए ऑप्शन पंद्रह सौ पैंसठ यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का पहला शासक कौन था जिसने बहमनियों से गोवा के महत्वपूर्ण किला को छीना था? दोस्तों ये था आपका हरिहर द्वितीय। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हरिहर सेकंड जो है ये दोस्तों करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, तालीकोटा युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में किस राजवंश का शासन था? दोस्तों ये था आपका तुलुव वंश का। ऑप्शन नंबर सी तुलुव राजवंश यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर शहर किस शहर के नाम से जाना जाता है? दोस्तों विजयनगर शहर जो है ये हम्पी के नाम से जाना जाता है। C option Hampi right answer दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला है, कौन सा युद्ध विजयनगर साम्राज्य के पतन का कारण बना? तो फ्रेंड्स ये था आपका तालीकोटा का युद्ध। ऑप्शन नंबर बी तालीकोटा का युद्ध जो कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी के उपरांत हुआ था। दोस्तों इस समय विजय साम्राज्य का जो अंत है वो हुआ था।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन है जिसमें है विजय सेन, अतीसा, धर्मपाल और बलाल सेन। तो आपको बताना है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था। तो फ्रेंड्स ये थे आपका Dharmapala, option number C Dharmapala friends correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली सल्तनत में शासन नहीं किया? दोस्तों किसने दिल्ली सल्तनत में शासन नहीं किया? तो फ्रेंड्स इसमें राइट आंसर होगा आपका गौरी वंश ने। ऑप्शन नंबर डी गौरी वंश आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? दोस्तों जोड़ा जो है वहाँ पे एक ये गलत है कि दोस्तों हेन सांग जो है वो चीनी यात्री था, इब्न बतूता जो है वो मोरक्को से आया था, मेगास्थनीज दोस्तों ग्रीस यात्री था, और अगर हम बात करें यहाँ पे फायान की, दोस्तों फायान जो है वो भी एक चीन यात्री था, ना कि मलेशिया से आया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फायान चीन, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शताब्दी में दिल्ली के कुतुब मीनार का निर्माण हुआ था? दोस्तों किस शताब्दी में हुआ था? तो ये हुआ था आपका बारहवीं शताब्दी में। ऑप्शन नंबर ए बारहवीं शताब्दी करेक्ट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे? दोस्तों चार ऑप्शन है यहाँ पे जिसमें है बीस, सोलह, अठारह और दस। तो आपको बताना है कि प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे। तो दोस्तों सोलह महाजनपद थे प्राचीन भारत में। ऑप्शन नंबर बी सोलह जो है ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यात्री मार्को पोलो किस देश का निवासी था? दोस्तों प्रसिद्ध यात्री जो मार्को पोलो है वो दोस्तों इटली का निवासी था। ऑप्शन नंबर बी इटली यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण साम्राज्य का संस्थापक कौन था? दोस्तों कुजुल कडफिशेस जो है वो कुषाण साम्राज्य का संस्थापक था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन ये है कि पल्लव वंश की राजधानी क्या थी? दोस्तों पल्लव वंश की राजधानी थी आपका Kanchipuram. Option number A Kanchipuram correct answer यहाँ पे हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये है कि किस शासक का नाम युवराज खुर्रम था? दोस्तों ऑप्शंस में है यहाँ पे शाहजहां, जहांगीर, बाबर और अकबर। तो दोस्तों शाहजहां का नाम जो था वो युवराज खुर्रम था। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वहीं अगर हम बात करें कि शाहजहां जो है इनके पिता का नाम क्या था, तो इनके पिता का नाम था जहांगीर और जो माता थी दोस्तों उनका नाम था जोधाबाई, जो कि जगत गोसाई के नाम से फेमस थी। तो ए ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा शाहजहां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तोमर राजपूतों के अधीन पहला शहर कौन सा था जो उनके साम्राज्य की राजधानी बनी? तो ये था फ्रेंड्स आपका Delhi. Option number A Delhi correct answer देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? दोस्तों नूरजहां जो है वो जहांगीर की पत्नी थी। ऑप्शन नंबर डी जहांगीर जो है ये आपका राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है पृथ्वीराज तृतीय, जिनका शासनकाल ग्यारह सौ अड़सठ से ग्यारह सौ बानवे था दोस्तों, ये किस वंश के प्रसिद्ध शासक थे? दोस्तों पृथ्वीराज तृतीय जो है ये चौहान वंश के प्रसिद्ध शासक थे। ए ऑप्शन चौहान आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हुमायूं के मकबरे का वास्तुकार कौन था? दोस्तों इनका नाम था मिरक मिर्जा। मिरक मिर्जा जो है ये हुमायूं के मकबरे के वास्तुकार थे। सी ऑप्शन यहाँ पे मिरक मिर्जा आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों मिरक मिर्जा ने ही हुमायूं के मकबरे को स्थापत्य कला का रूप दिया था और ये जो मकबरा है इनका हुमायूं का दोस्तों ये दिल्ली में स्थित है। क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका option number C Mirak Mirza. Next question है, शेर शाह सूरी ने किस मुगल शासक को हराया था? दोस्तों शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। Option number A Humayun correct answer होगा। दोस्तों हुमायूं ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें यहाँ पे तो दोस्तों हुमायूं आपका राइट आंसर होगा। शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में दोस्तों एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था कन्नौज का युद्ध। दोस्तों ये जो युद्ध है वो 1540 ईस्वी में हुआ था और शेर शाह सूरी जो है इसने हुमायूं को हराकर दिल्ली पे कब्जा कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, किस शताब्दी में गोल गुंबद का निर्माण किया गया था? दोस्तों गोल गुंबद का जो निर्माण है वो सत्रहवीं शताब्दी में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी सत्रहवीं शताब्दी करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है, अकबर जब सम्राट बना उस समय उसकी आयु क्या थी?
दोस्तों अकबर ही एक ऐसा शासक था जो सबसे कम आयु में एक सम्राट बना था और दोस्तों इसकी आयु थी आपका तेरह वर्ष, तेरह वर्ष चार माह। सी ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये बैरम खां के संरक्षण में इन्हें सम्राट बनाया गया था। जब इनका राज्याभिषेक हुआ था तो बैरम खां जो है वो इनके संरक्षक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब के द्वारा किसे आजीवन कैद कर लिया गया था? दोस्तों शाहजहां को आजीवन कैद कर लिया गया था औरंगजेब के द्वारा। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे आपका राइट आंसर फ्रेंड्स देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? बहुत इजी क्वेश्चन है, सबको पता है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मे बी। तो बुलंद दरवाजा जो है ऑप्शंस में आपका है पश्चिम बंगाल, गुजरात, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु। तो दोस्तों बुलंद दरवाजा जो है ये आपका दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में आपको देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर होगा आपका option number C. Next question है, चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में किसको फरगना का शासक बनाया गया था और उस समय उसकी उम्र सिर्फ बारह वर्ष थी? दोस्तों ये बनाया गया था आपका डी ऑप्शन बाबर को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बाबर आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला है, किस शासक का नाम सलीम था? दोस्तों इजी क्वेश्चन है, ऑप्शंस में है बाबर, हुमायूं, जहांगीर और अकबर। तो दोस्तों जहांगीर का नाम सलीम था। ऑप्शन नंबर सी जहांगीर आपका करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों चार मीनार का जो निर्माण है ये किया गया था आपका मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा। बी ऑप्शन मोहम्मद कुली कुतुब शाह आपका करेक्ट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मंगोल शासक ने 1219 ईस्वी में ट्रांस आक्सियाना के उत्तर पूर्व ईरान में आक्रमण किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स आपका चंगेज खान ने। ऑप्शन नंबर डी चंगेज खान जो है ये राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भारतीय मुगल चित्रकला किस मुगल सम्राट के शासनकाल में शुरू हुई थी? तो ये हुई थी फ्रेंड्स आपका हुमायूं के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर ए हुमायूं जो है ये करेक्ट आंसर फ्रेंड्स देखने को मिलेगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, दारा शिकोह अपने भाई के साथ संघर्ष में किसके द्वारा मारा गया था? दोस्तों ये मारा गया था आपका औरंगजेब के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी औरंगजेब यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप के बारे में जानकारी देने वाला अल बरूनी जो था, इसके द्वारा लिखा गया ग्रंथ कौन सा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको बताना है कि अल बरूनी ने कौन सा ग्रंथ लिखा था। तो दोस्तों इसने लिखा था किताब उल हिंद। ऑप्शन नंबर ए किताब उल हिंद यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। दोस्तों ये एक फारसी विद्वान था, एक ये विद्वान भी था, लेखक भी था, वैज्ञानिक भी था और एक विचारक भी था। दोस्तों ये जो भारत कब आया था अल बरूनी? तो फ्रेंड्स अल बरूनी जो है ये मोहम्मद गजनी के साथ भारत में आया था और इसने टोटल चौदह पुस्तकें लिखी थी, जिसमें सबसे प्रसिद्ध पुस्तक इसकी थी किताब उल हिंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में तुगलक वंश के बाद किस वंश ने शासन किया? तो दोस्तों तुगलक वंश के बाद भारत में सैयद वंश ने शासन किया था। डी ऑप्शन यहाँ पे आपका सैयद वंश दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। अगला है, बाबर ने 1528 ईस्वी में चंदावर में किसको पराजित किया था दोस्तों? तो चंदावर में सबसे पहले बाबर ने मेदिनी राय को पराजित किया था। D option Medini Rai correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों राणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। डी ऑप्शन यहाँ, sorry friend, B option Rana Kumbha जो है ये करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगर हम विजय स्तंभ की बात करें कि किसकी याद में ये बनवाया गया था, तो दोस्तों विजय स्तंभ जो है मालवा का सुल्तान था जिसका नाम था महमूद शाह खिलजी। इसने युद्ध में प्रथम बार पराजित होने की याद में जो महाराणा कुंभा है इन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के चौहानों के द्वारा बारहवीं सदी के मध्य में तोमर राजपूत की हार हुई थी? तो ये हुई थी फ्रेंड्स आपका अजमेर राज्य के चौहानों के द्वारा। बी ऑप्शन अजमेर यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी में स्मारकों का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों स्मारकों का जो निर्माण है वो हरिहर और बुक्का के द्वारा किया गया था। ए ऑप्शन हरिहर एवं बुक्का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। अगला है, सोलहवीं शताब्दी में दिल्ली का लाल किला किस शासक का निवास स्थान था? दोस्तों ये आपका मुगलों का निवास स्थान था। Option number D Mughal correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध उसकी वीर पत्नी दोस्तों किसके नेतृत्व में जारी रखा था? तो ये रखा था फ्रेंड्स आपका ताराबाई के नेतृत्व में। दोस्तों राजा राम की जब मृत्यु हुई थी तो उनकी पत्नी जो कि विधवा पत्नी थी जिनका नाम था ताराबाई, दोस्तों उनके चार वर्षीय पुत्र को शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाया गया था और मुगलों से अपनी स्वतंत्रता के संघर्ष इन्होंने जारी रखा था। तो इनका नाम था ताराबाई। ए ऑप्शन यहाँ पे ताराबाई राइट आंसर फ्रेंड्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ? शिवाजी का जो राज्याभिषेक है वो सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ चौहत्तर करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। अगला है, यूरोपीय शक्ति पहचानी जिससे शिवाजी ने तोपों और गोला बारूद प्राप्त किया था। तो ये था फ्रेंड्स आपका पुर्तगाल। ऑप्शन नंबर बी पुर्तगाल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, किस संधि के द्वारा शिवाजी ने किला मुगलों को सौंप दिया था? दोस्तों ये संधि थी आपका पुरंदर की संधि। कब हुई थी ये संधि दोस्तों? तो पुरंदर की संधि दोस्तों सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर फ्रेंड्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शिवाजी की राजधानी थी? दोस्तों ये थी आपका रायगढ़। रायगढ़ जो है वो शिवाजी की राजधानी थी और यहीं पे शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था। तो आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका B option Raigad. Next question है, चौथ क्या है? चौथ क्या है दोस्तों? तो चौथ जो है पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी के द्वारा लगाया गया भूमि कर जो है ये चौथ कहलाता है। डी ऑप्शन चौथ फ्रेंड्स करेक्ट आंसर आपका होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था दोस्तों। तो पेशवा जो है वो मुख्यमंत्री को कहा जाता था। सी ऑप्शन मुख्यमंत्री यहाँ पे दोस्तों आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा दोस्तों किसको किसने लागू की थी? कहने का मतलब गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा को लागू किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था आपका शिवाजी ने। ऑप्शन नंबर सी शिवाजी दोस्तों राइट आंसर आपका होगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे सशक्त पेशवा कौन सा था? आपके सामने चार ऑप्शंस है जिसमें है बालाजी बाजीराव, बाजीराव प्रथम, माधवराव या फिर बालाजी विश्वनाथ। तो राइट आंसर दोस्तों होगा इसका बालाजीराव प्रथम जो है ये सबसे सशक्त पेशवा था। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला है, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा था? दोस्तों शिवाजी ने दो बार सूरत को लूटा था। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। पहली बार इन्होंने सोलह ईस्वी में और दूसरी बार इन्होंने 1670 ईस्वी में लूटा था। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी को किस वर्ष छत्रपति का ताज मिला? तो दोस्तों 1674 ईस्वी में शिवाजी को छत्रपति का ताज मिला था। सी ऑप्शन यहाँ पे 1674 करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे बाजीराव प्रथम जो कि 1720 से 1740 ईस्वी तक इनका शासन था, ये किस वंश का शासक था? दोस्तों ये मराठा वंश का शासक था। डी ऑप्शन मराठा वंश करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्रपति शिवाजी महाराज 1674 से 1680 ईस्वी दोस्तों इन्होंने किस वंश का शासक था ये? दोस्तों शिवाजी महाराज जो है ये मराठा वंश का शासक था। डी ऑप्शन मराठा जो है ये आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजीराव द्वितीय जिनका शासनकाल सत्रह सौ छियानवे से अठारह सौ अठारह ईस्वी था, ये किस वंश का शासक था? दोस्तों बाजीराव द्वितीय जो है ये पेशवा वंश का शासक था। D option Peshwa correct answer यहाँ पे है। अगला है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल का डिजाइन किसके द्वारा किया गया था? दोस्तों शिवाजी टर्मिनल का जो डिजाइन है ये फ्रेडरिक विलियम स्टीवंस के द्वारा किया गया था। ए ऑप्शन याद रखिएगा, फ्रेडरिक विलियम स्टीवंस यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, रिपीटेशन हुआ है एग्जाम में काफी टाइम इसका, सो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छत्रपति संभाजी जिनका शासनकाल था सोलह सौ अस्सी से सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी तक, ये किस वंश का शासक था? दोस्तों छत्रपति संभाजी जो हैं ये मराठा वंश के शासक थे। ए ऑप्शन यहाँ पे मराठा दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? सबको पता है जीटी रोड के बारे में दोस्तों, ये रोड जो है शेरशाह सूरी के द्वारा बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। 1542 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था शेरशाह सूरी ने। अगला है, मुगल जागीर से आप क्या समझते हैं? दोस्तों मुगल जागीर जो है यानी कि अफसर को भूमि राजस्व का अधिकार देना जो है ये जागीर कहलाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है आपका। अगला क्वेश्चन है, बाबर की अपनी इच्छा से उसका शव कहाँ दफनाया गया था? दोस्तों उनका शव जो है काबुल में दफनाया गया था। अगर हम बात करें दोस्तों, मृत्यु इनकी हुई थी आगरा में, लेकिन इनकी ऐसी इच्छा थी कि, कि मेरे शव को काबुल में दफनाया जाए, तो इनका शव काबुल में दफनाया गया था। बी ऑप्शन काबुल दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, बाबर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? जैसा कि मैंने पहले क्वेश्चन में बताया कि बाबर की मृत्यु हुई तो आगरा में थी दोस्तों, इनकी मृत्यु 1530 ईस्वी में हुई थी आगरा में। दोस्तों पहले तो इनको आराम बाग में दफनाया गया, लेकिन इनकी अंतिम इच्छा थी काबुल में, तो इनको काबुल जो कि अफगानिस्तान में है वहाँ पे दफनाया गया था। नेक्स्ट है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? दोस्तों हुमायूं नामा की रचना की थी आपका गुलबदन बेगम ने। Option number D Gulbadan Begum दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत के ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी डायरी में दिया था? तो ये दिया था फ्रेंड्स आपका बाबर ने। Option number C Babur correct answer दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रांड ट्रंक रोड किस शासक के कार्यकाल में बनवाया गया था? दोस्तों ग्रांड ट्रंक रोड जो है ये शेर शाह सूरी के शासनकाल में बनवाया गया था। A option Sher Shah Suri correct answer होगा। नेक्स्ट है, किस युद्ध में हुमायूं हारने के बाद भागकर भारत से बाहर चला गया था? दोस्तों ये था आपका कन्नौज का युद्ध जो कि 1540 ईस्वी में हुआ था, और ये युद्ध जो है ये शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में हुआ था, जिसमें शेर शाह सूरी की विजय हुई थी और हुमायूं जो है ये हार कर भारत से बाहर चला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर के बाद मुगल साम्राज्य का शासक कौन था? ये थे फ्रेंड्स आपका Humayun. Option number C Humayun correct answer है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था दोस्तों? तो सी ऑप्शन यहाँ पे बाबर जो है ये भारत का प्रथम मुगल शासक था, और इन्होंने 1526 ईस्वी में पानीपत का जब युद्ध लड़ा था उसके बाद इन्होंने मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। तो सी ऑप्शन आपका बाबर जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शेर शाह ने हुमायूं को हराकर किस युद्ध में गौड़ पर कब्जा कर लिया था? दोस्तों ये क्या था आपका चौसा के युद्ध में। बी ऑप्शन चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। अगला है, पानीपत के युद्ध में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? दोस्तों ये किया था आपका इब्राहिम लोदी की सेना का। Option number D Ibrahim Lodi correct answer है।
आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न में से किसने मध्यकालीन भारत में तोपों का इस्तेमाल किया था? दोस्तों तोपों का इस्तेमाल जो है ये किया था आपका बाबर ने। Option number A Babur correct answer यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बाबर का जन्म कौन से वर्ष में हुआ था? तो चौदह सौ तिरासी ईस्वी में बाबर का जो युद्ध है, फरगना की राजधानी थी अंदीजान, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था। ए ऑप्शन दोस्तों चौदह सौ तिरासी आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हुमायूं 1530 से 1540 ईस्वी तक किस वंश का शासक था? दोस्तों ये मुगल वंश का शासक था। ऑप्शन नंबर बी मुगल जो है ये राइट आंसर फ्रेंड्स देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, बाबर 1526 से 1530 ईस्वी में दोस्तों किस वंश का शासक था? दोस्तों ये मुगल वंश का शासक था। ऑप्शन नंबर ए आपका मुगल वंश जो है ये राइट आंसर देखने को मिलेगा। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, एंड तक देखिए, स्किप मत कीजिएगा। एक एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक तो आप कर ही सकते हो, तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करिए, जिससे हमारे ऐसे ही वीडियोस जो है उसकी अपडेट आपको ईजिली मिलती रहेगी। तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, हुमायूं का जन्म हुआ था दोस्तों कौन से वर्ष में? तो हुमायूं का जो जन्म है दोस्तों ये हुआ था आपका 1508 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए 1508 ईस्वी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने 1526 ईस्वी में पानीपत का युद्ध लड़ा था? दोस्तों ये लड़ा था आपका बाबर ने। Option number A Babur right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध 1540 ईस्वी में शेरशाह सूरी और किसके बीच लड़ा गया था? दोस्तों ये लड़ा गया था आपका हुमायूं के बीच में। ऑप्शन नंबर बी हुमायूं जो है ये करेक्ट आंसर फ्रेंड देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन ये है कि रामचरितमानस के लेखक जिनका नाम था तुलसीदास, ये किस शासक के समकालीन थे? दोस्तों तुलसीदास जो है ये अकबर के समकालीन थे। डी ऑप्शन यहाँ पे अकबर आपका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस किले को दक्कन की कुंजी के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शंस में है यहाँ पे कालिंजर, ऑप्शन नंबर बी है अजयगढ़, सी है असीरगढ़ और डी है गुलबर्ग। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों असीरगढ़ किले को दक्कन की कुंजी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति निरक्षर था? दोस्तों निरक्षर का मतलब बिना पढ़ा लिखा, तो ये था आपका अकबर।
प्रथम ऐसा शासक था जो बिना पढ़ा लिखा था। सी ऑप्शन अकबर यहाँ पे आपका राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी की लड़ाई किनके बीच लड़ी गई थी? दोस्तों बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए हल्दी घाटी की लड़ाई हुई कब थी। और दोस्तों ये जो लड़ाई है ये मुगल बादशाह अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हुई थी। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हल्दी घाटी का युद्ध। और अगर हम इसकी डेट की बात करें तो ये युद्ध जो है वो 18 जून 1576 ईस्वी को लड़ा गया था। नेक्स्ट है, अकबर के द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? दोस्तों उपासना भवन का नाम था आपका इबादत खाना, जो कि 1575 ईस्वी में बनवाया गया था और फतेहपुर सीकरी में इसकी स्थापना की गई थी। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मीर बख्शी मुगल साम्राज्य का प्रमुख होता था। दोस्तों मीर बख्श जो है ये सेना संगठन का प्रमुख होता था। ऑप्शन नंबर सी सेना संगठन यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो दोस्तों ये था आपका Akbar. Option number C Akbar जो है ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अकबर की आत्मकथा को लिखा था? दोस्तों अकबर की आत्मकथा को लिखा था आपका अबुल फजल ने। Option number A Abul Fazal ये करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में था? दोस्तों तानसेन जो है ये अकबर के दरबार में था, अकबर के दरबार, अकबर का दरबारी कवि था ये। और दोस्तों अकबर के जो नौ रत्न थे उनमें से एक रत्न था ये तानसेन। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे तानसेन दोस्तों आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन ए इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? दोस्तों ये अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। सी ऑप्शन अकबर यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर आपका होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? दोस्तों राजा टोडरमल जो है वो उत्तरदायी था। ऑप्शन नंबर सी राजा टोडरमल राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, अकबर के एकमात्र किस हिंदू दरबारी ने दीन ए इलाही को स्वीकार किया था? तो ये क्या था फ्रेंड्स आपका बीरबल ने। ऑप्शन नंबर बी बीरबल जो है इसने दीन ए इलाही धर्म को अपनाया है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। नेक्स्ट है, अकबर के आरंभिक दिनों में उसका रिजेंट यानी कि संरक्षक कौन था? तो ये था फ्रेंड्स आपका Bairam Khan. Option number B Bairam Khan जो है ये करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा प्रताप को किस युद्ध में मुगल सेना से पराजित होना पड़ा था? तो ये होना पड़ा था फ्रेंड्स आपका हल्दी घाटी के युद्ध में। सी ऑप्शन हल्दी घाटी का युद्ध दोस्तों करेक्ट आंसर आपका देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था? ऑप्शंस में है यहाँ पे महमूद गजनी, मोहम्मद गोरी, इल्तुतमिश और कुतुबुद्दीन ऐबक। तो दोस्तों ए ऑप्शन महमूद गजनी ने 1025 ईस्वी में गुजरात का जो सोमनाथ मंदिर है इस पे आक्रमण किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने मनसबदारी प्रथा को चलाया था? दोस्तों मनसबदारी को प्रथा को चलाने वाला जो शासक था वो था आपका Akbar. C option Akbar correct answer होगा। अगला है, अकबर की दूसरी राजधानी कौन सी थी? दोस्तों फतेहपुर सिकरी जो है ये अकबर की दूसरी राजधानी थी। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। दोस्तों अकबर जो है इसने चित्तौड़ और रणथंभौर के राजपूतों पर विजय प्राप्त करने के बाद जो इसकी दूसरी राजधानी है दोस्तों उसने फतेहपुर सिकरी हस्तांतरित की थी। अगला है, किसके शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी थी? दोस्तों तो अकबर के शासनकाल में इन्होंने रामचरितमानस लिखी थी। बी ऑप्शन अकबर जो है ये आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था? दोस्तों अकबर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था। सी ऑप्शन अकबर जो है ये आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस लेखक ने अकबर के दीन ए इलाही को उनकी मूर्खता की न कि बुद्धिमत्ता का स्मारक कहा है? तो ये कहा है फ्रेंड्स आपका विंसेट ने। ऑप्शन नंबर बी विंसेट जो है ये राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, चांद बीबी शासिका थी, कहाँ की शासिका थी चांद बीबी? दोस्तों ये अहमदनगर की शासिका थी। A option Ahmednagar correct answer देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन ये है कि अकबर ने किसको अपना दरबारी कवि नियुक्त किया था? तो दोस्तों अकबर ने मियां तानसेन को अपना दरबारी कवि नियुक्त किया था। अगला है, अकबर 1556 से 1605 ईस्वी में किस वंश का शासक था? दोस्तों ये मुगल वंश का शासक था। ऑप्शन नंबर सी मुगल वंश जो है ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला है, अकबर के शासनकाल में सेना प्रमुख को क्या कहते थे? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे कि सुल्तान अहमद फवाद, सूरी मौजा, मीर खास और मीर बख्श। तो क्या होगा इसका राइट आंसर दोस्तों? तो अकबर के शासनकाल में दोस्तों सेना प्रमुख को मीर बख्श कहा जाता था। डी ऑप्शन मीर बख्श जो है ये आपका राइट आंसर होगा। अगला है, मुगल सम्राट अकबर का विश्वासी सेनापति कौन था? तो दोस्तों अकबर का विश्वासी सेनापति जो है वो था आपका मान सिंह प्रथम। ऑप्शन नंबर बी मान सिंह प्रथम यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, अकबर के शासनकाल के दौरान मुगल साम्राज्य का वित्त मंत्री कौन था? दोस्तों ये थे आपका राजा टोडरमल। ऑप्शन नंबर ए राजा टोडरमल जो है ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अकबर ने किसे मियाँ की उपाधि दी थी? तो इसमें राइट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन तानसेन। तानसेन को अकबर ने मियाँ की उपाधि दी थी। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला है, दिल्ली के लिए युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? दोस्तों युद्ध जो है ये 1556 ईस्वी में लड़ा गया था दिल्ली के लिए। ऑप्शन नंबर सी 1556 जो है ये आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, बीरबल किसके दरबार का सलाहकार था? यहाँ पे ऑप्शंस में है बाबर, अकबर, औरंगजेब और जहांगीर। तो दोस्तों बीरबल जो है ये अकबर के दरबार का सलाहकार था। बी ऑप्शन अकबर जो है ये करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने 1556 ईस्वी में पानीपत के दूसरे युद्ध में किसे पराजित किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स आपका हेमू विक्रमादित्य को। Option number C Hemu Vikramaditya आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इबादत खाना एक बैठक सभागार था दोस्तों, इसका जो निर्माण है वो किस मुगल सम्राट ने करवाया था? तो इसका जो निर्माण है वो अकबर ने करवाया था। Option number C Akbar correct answer दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी की लड़ाई दोस्तों किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो हल्दी घाटी की जो लड़ाई है वो 1576 में लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर सी 1576 फ्रेंड्स करेक्ट आंसर आपका होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ताजमहल का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? दोस्तों ऑप्शंस में है यहाँ पे मोहम्मद हुसैन, उस्ताद अहमद लाहौरी, शाह ईशा और इस्माइल। तो ताजमहल का जो डिज़ाइन है वो उस्ताद अहमद लाहौरी ने तैयार किया था। बी ऑप्शन आपका दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां ने मोती मस्जिद कहाँ बनवाई थी? दोस्तों मोती मस्जिद जो है ये आगरा में बनवाई थी। C option Agra correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल जागीर निम्नलिखित में से क्या थी? दोस्तों मुगल जागीर जो है ये थी आपका कि किसी भी अधिकारी के लिए भू राजस्व का समानुदेशन जो है ये जागीर कहलाता था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह दुर्ग कौन सा है जिसे दक्कन की कुंजी माना जाता है? फ्रेंड्स ये है आपका Asirgarh. C option Asirgarh correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, मुगलों का लाल किला में रहना किसके द्वारा प्रतिबंधित किया गया था? दोस्तों ये जो है जॉन निकोलसन के द्वारा प्रतिबंधित किया गया था। डी ऑप्शन जॉन निकोलसन आपका दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल के दौरान एक विदेशी यात्री भारत आया था तथा उसने एक विशेषज्ञ के रूप में तख्ते ताउस यानी कि मयूर सिंहासन का वर्णन किया था, उसका नाम क्या था? दोस्तों उसका नाम था Tavernier. Option number C Tavernier correct answer दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकाला गया था? दोस्तों कोहिनूर हीरा जो है ये गोलकुंडा से निकाला गया था। डी ऑप्शन गोलकुंडा आपका राइट आंसर फ्रेंड्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल भवनों में से किसमें यह अनन्य विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है? ये बताई जाती है फ्रेंड्स आपका ताजमहल की। C option Taj Mahal correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के तत्कालीन राजा जेम्स प्रथम के द्वारा जहांगीर के शाही दरबार में राजदूत के रूप में निम्नलिखित में से किसको भेजा था? फ्रेंड्स ये भेजा था आपका सर थॉमस रो को। C option sir Thomas Roe right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इंग्लैंड के तत्कालीन राजा जिनका नाम था जेम्स प्रथम दोस्तों, इनके द्वारा जहांगीर के शाही दरबार में राजदूत के रूप में निम्नलिखित में से किसको भेजा गया था? फ्रेंड्स ये भेजा गया था आपका सर थॉमस रो ने। Option number C sir Thomas Roe right answer friends देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा तथ्य ताजमहल के बारे में सत्य नहीं है? ऑप्शंस पे है यहाँ पे यह एक भव्य मकबरा है। ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, इसका निर्माण शाहजहां ने किया था। सी है यह आगरा कोर्ट के बाहर स्थित है और डी है इस पर उन कारीगरों के नाम उत्कीर्ण है जिन्होंने इसका निर्माण किया था। दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका डी ऑप्शन, यानी कि ताजमहल को जिसने बनवाया था उसका नाम इस पे उल्लेख नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबरनामा किसने लिखा? दोस्तों अकबरनामा जो है वो अबुल फजल ने लिखा। C option Abul Fazl right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक निरक्षर था? दोस्तों अकबर जो है ये निरक्षर था। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल शासनकाल का पहला भारतीय हिंदी भाषा का विद्वान कौन था? तो ये था फ्रेंड्स आपका Malik Mohammad Jaisi. Option number A Malik Mohammad Jaisi आपका यहाँ पर राइट आंसर फ्रेंड देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दारा शिकोह ने फारसी भाषा में उपनिषद को किस शीर्षक से अनुवाद किया था? तो ये किया था दोस्तों आपका सिर सिर ए अकबर के नाम से। बी ऑप्शन सिर ए अकबर जो है ये आपका दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की कि जो रामायण है इसको फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो दोस्तों रामायण का जो फारसी अनुवाद है वो किया था आपका बदायूनी ने। Option number B Badayuni right answer होगा। अगला है, जहांगीर का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन ले गया था? फ्रेंड्स ये ले गया था आपका फ्रांस का जो आक्रमण, फार, फारसी जो आक्रमण था नादिर शाह, उसने इसको ले गया था। बी ऑप्शन मयूर सिंहासन को। नेक्स्ट है, जहांगीर का अर्थ क्या होता है? दोस्तों जहांगीर का अर्थ होता है विश्व विजेता, यानी कि जहां और गिर, गिर का मतलब विजेता और जहां का मतलब विश्व, तो विश्व विजेता। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड्स होगा। अगला क्वेश्चन है, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों सोलह सौ चौसठ ईस्वी में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। सी ऑप्शन सोलह सौ चौसठ ईस्वी राइट आंसर होगा। अगला है, अकबर के द्वारा निर्माण किया गया उपासना घर का नाम क्या था? दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस में है आपका दीवान ए खास, दीवान ए आम, इबादत खाना और बुलंद दरवाजा। तो राइट आंसर होगा इसका सी ऑप्शन इबादत खाना। नेक्स्ट है, कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? दोस्तों कृष्णदेव राय जो हैं ये बाबर के समकालीन थे। सी ऑप्शन यहाँ पे बाबर राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल से संबंधित है? दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस में है आपका जहांगीर, बहादुर शाह जफर, अकबर और शाहजहां। दोस्तों राइट आंसर होगा इसका अकबर। जो तानसेन और बैजू बावरा है वो अकबर के शासनकाल से संबंधित थे। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। अगला है, अकबर के शासनकाल में महाभारत का फारसी में अनुवाद करवाया गया था एवं इसे किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों इसे हम रज्मनामा के नाम से जानते हैं। डी ऑप्शन रज्मनामा दोस्तों राइट आंसर होगा। रज्मनामा जो है वो हिंदुओं का प्रसिद्ध महाकाव्य यानी कि महाभारत का फारसी में एक अनुवाद है। और दोस्तों महाभारत का जो फारसी में अनुवाद है ये मुगल बादशाह अकबर के आदेश से जो अबुल फजल है इन्होंने रज्मनामा में किया था। नेक्स्ट है, निम्न में से किस मुगल बादशाह ने सैयद बंधुओं का पतन किया था? दोस्तों तो ये किया था आपका मोहम्मद शाह ने। Option number D Mohammad Shah right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा इमाम बाड़ा कहाँ पर स्थित है? दोस्तों बड़ा इमाम बाड़ा आपका लखनऊ में देखने को मिलेगा। दोस्तों ये लखनऊ की एक ऐतिहासिक धरोहर है और इसे हम भूल भुलैया के नाम से भी जानते हैं। अगला है, इनाम भूमि इनमें से किसको सौंपा गया था? दोस्तों इनाम भूमि जो है ये विद्वानों और धार्मिक व्यक्तियों को सौंपा गया था। ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबरनामा की रचना किसने की थी? दोस्तों अकबरनामा जो है इसकी रचना अबुल फजल ने की थी। Option number A Abul Fazl correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुगलों की दरबारी भाषा क्या थी? दोस्तों इनकी दरबारी भाषा फारसी थी। डी ऑप्शन फारसी राइट आंसर यहाँ पे है। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का दूसरा युद्ध किसके बीच लड़ा गया? दोस्तों पानीपत का जो दूसरा युद्ध है वो अकबर और हेमू के बीच में लड़ा गया था। ए ऑप्शन अकबर और हेमू यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर हम पानीपत के दूसरे युद्ध की लड़ाई की बात करें तो ये जो युद्ध है वो 1526 ईस्वी में दोस्तों हुआ था। 1526 ईस्वी में पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है, गुजरात में खानदेश विजय की यादगार में अकबर ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण करवाया था? दोस्तों अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। बी ऑप्शन बुलंद दरवाजा आपका राइट आंसर होगा। दोस्तों 1602 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट है, उस शासक का नाम बताएं जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया और कोहिनूर हीरा लूट कर ले गया। तो वो है फ्रेंड्स आपका Nadir Shah. Option number A Nadir Shah right answer होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, उस भाषा का नाम बताएं जिसे मध्यकालीन भारत में शिविर भाषा के नाम से जाना जाता था। दोस्तों ये है आपका उर्दू भाषा। ऑप्शन नंबर डी उर्दू भाषा जो है ये राइट आंसर दोस्तों होगा। नेक्स्ट है, वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? तो ऑप्शंस में है यहाँ पे हेमचंद्र, हरि विजय सूरी, वस्तुपाल और भद्रबाहु। दोस्तों ये था आपका Hari Vijay Suri. Option number B Hari Vijay Suri जो है ये राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कोई एक जो फतेहपुर सिकरी में स्थित नहीं है। यहाँ पे ऑप्शंस में है पंचमहल, मोती मस्जिद, सलीम चिश्ती का मकबरा और मरियम पैलेस। तो दोस्तों मोती मस्जिद जो है ये आपका फतेहपुर सिकरी में स्थित नहीं है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों मोती मस्जिद जो है ये आगरा में स्थित है और इसे 1648 ईस्वी में बनवाया गया था। अगला है, बहादुर शाह कौन था? दोस्तों बहादुर शाह जो है वो अंतिम मुगल शासक था। सी ऑप्शन अंतिम मुगल शासक यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गीत गोविंद का लेखक कौन था? दोस्तों गीत गोविंद के लेखक का नाम था Jaydev. Option number A Jaydev correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस शहर में मोती मस्जिद स्थित है? दोस्तों आगरा में मोती मस्जिद स्थित है। Option number A Agra right answer होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे सही मेल का चुनाव करना है दोस्तों। तो बैरम खां जो है ये अकबर का संरक्षक था। C option Bairam Khan right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने हिंदी संगीत की रचना की थी? दोस्तों जहांगीर ने हिंदी संगीत की रचना की थी। C option Jahangir right answer आपका देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से दिल्ली के किस स्मारक को विश्व विरासत स्थल में शामिल नहीं किया गया है? दोस्तों ये है आपका जंतर मंतर। दोस्तों जंतर मंतर जो है ये विश्व विरासत स्थल में शामिल नहीं है। सी ऑप्शन आपका, डी ऑप्शन आपका दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता का फारसी में अनुवाद किसने करवाया था? दोस्तों ये करवाया था आपका दारा शिकोह ने। Option number D Dara Shikoh दोस्तों करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से औरंगजेब का उत्तराधिकारी कौन था? दोस्तों मुअज्जम, मुअज्जम खां जो है ये औरंगजेब का उत्तराधिकारी था। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, बीबी का मकबरा भारत में कहाँ पर स्थित है? दोस्तों बीबी का मकबरा जो है ये औरंगाबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी औरंगाबाद दोस्तों करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। दोस्तों बीबी का मकबरा जो है ये महाराष्ट्र में पड़ता है आपका औरंगाबाद। और दोस्तों मकबरा जो है औरंगजेब की पत्नी जिनका नाम था दिलरस बानो बेगम, ये इनका मकबरा है जिन्हें हम बीबी का मकबरा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? दोस्तों औरंगजेब की जो मृत्यु है ये अहमदनगर में हुई थी। C option Ahmednagar right answer होगा। अगला है, निम्न में से किन मुगल सम्राटों ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी थी? दोस्तों तो बाबर और जहांगीर ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी थी। ऑप्शन नंबर बी बाबर और जहांगीर यहाँ पे करेक्ट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस भारतीय शासक का नाम जिसने पुर्तगाली यात्री जिसका नाम था वास्को डिगामा, इसका कालीकट में गर्म जोशी से स्वागत किया था। दोस्तों ये था आपका जमोरिन। सी ऑप्शन जमोरिन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जमोरिन नाम याद रखिएगा। 1498 में जब वास्को डिगामा कालीकट पे आया था, यानी कि केरल का जो तट है कालीकट बंदरगाह, इस पर तो इनका जो स्वागत है वहाँ पे कालीकट के राजा थे जिनका नाम था जमोरिन, इन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर की दूसरी राजधानी कौन सी थी? दोस्तों अकबर की जो दूसरी राजधानी थी वो थी आपका Fatehpur Sikri. C option Fatehpur Sikri यहाँ पे राइट आंसर देखने को मिलेगा। अगला है, जहांगीर का मकबरा का निर्माण किस दोस्तों कहाँ पर किया गया था? ये किया गया था आपका लाहौर में। C option Lahore right answer दोस्तों देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, नूर जहां का असली नाम क्या था? दोस्तों मेहरुन्निसा जो है ये नूर जहां का असली नाम था। C option Mehrunnisa right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस किले का निर्माण अकबर ने नहीं करवाया था? दोस्तों ग्वालियर का जो किला है इसका निर्माण अकबर ने नहीं करवाया था। ए ऑप्शन ग्वालियर किला आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ग्वालियर का जो किला है इसका निर्माण राजा मान सिंह तोमर ने 8वीं सदी में करवाया था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? दोस्तों हाजी बेगम ने दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनवाया था। Option number C Haji Begum right answer friends हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर का जन्म किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शंस में है 1526, 1669, 1556 और 1569। तो जहांगीर का जो जन्म है वो 1569 में हुआ था। डी ऑप्शन 1569 यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है दोस्तों, नूर जहां जो है वो किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? ये दोस्तों जहांगीर की पत्नी थी जिनका नाम था नूर जहां। दोस्तों इनका जो वास्तविक नाम है वो था आपका मेहरू निशा। अगला है, जहांगीर किसका पुत्र था? दोस्तों अगर हम जहांगीर की बात करें तो ये अकबर का पुत्र था। ऑप्शन नंबर सी, मुगल बादशाह अकबर के पुत्र का नाम था जहांगीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर 1605 से 1627 ईस्वी में दोस्तों ये किस वंश का शासक था? सबको पता है ये मुगल वंश का शासक था। डी ऑप्शन मुगल शासक राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से औरंगजेब का उत्तराधिकारी कौन था? दोस्तों औरंगजेब की अगर हम उत्तराधिकारी की बात करें तो मुअज्जम जो है, मुअज्जम औरंगजेब का उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली हस्तांतरित की थी? दोस्तों ये की थी आपका शाहजहां ने। Option number C Shahjahan correct answer देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मुगल सम्राट औरंगजेब ने की मृत्यु कब हुई थी? दोस्तों औरंगजेब की जो मृत्यु है ये हुई थी आपका 1707 ईस्वी में। सी ऑप्शन 1707 राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, वह मस्जिद कहाँ पर स्थित है जहाँ पर पैगंबर मोहम्मद साहब की दाढ़ी या फिर बाल को सुरक्षित रखा गया है? दोस्तों ये स्थित है आपका श्रीनगर में। ऑप्शन नंबर सी श्रीनगर। दोस्तों हजरत बल भारत के जम्मू व कश्मीर राज्य के श्रीनगर के डल झील के किनारे, याद रखिएगा डल झील के किनारे स्थित एक प्रसिद्ध दरगाह है जिसका नाम है हजरत बल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में मुगल चित्रकला शिखर पर पहुंच चुकी थी? दोस्तों ये था आपका जहांगीर का काल। बी ऑप्शन जहांगीर काल। दोस्तों जहांगीर के काल को ही चित्रकारी का स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी जहांगीर राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, अंतिम मुगल शासक कौन था? दोस्तों बहादुर शाह द्वितीय जो है ये अंतिम मुगल शासक था। डी ऑप्शन। इसका शासनकाल दोस्तों 1775 से 1862 तक था। डी ऑप्शन याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, पानीपत का पहला युद्ध किन दो सेनाओं के बीच हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था आपका बाबर और लोधी साम्राज्य के बीच में। ए ऑप्शन बाबर और लोधी साम्राज्य आपका करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? दोस्तों औरंगजेब को हम जिंदा पीर के नाम से जानते हैं क्योंकि यह सभी नैतिक सुधार सबसे पहले स्वयं पर लागू करता था। तो डी ऑप्शन यहाँ पे औरंगजेब जो है ये करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है?
दोस्तों बीरबल वित्त मंत्रालय संबंधित था, ये जोड़ा आपका गलत है। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। दोस्तों बीरबल जो है ये अकबर के नौ रत्नों में से एक था, लेकिन वित्त मंत्री नहीं था। दोस्तों वित्त मंत्री जो है वो टोडरमल था अकबर के दरबार का। अगला क्वेश्चन है, आमेर किला किसने बनवाया था? दोस्तों ये बनवाया था आपका राजा मान सिंह प्रथम ने। बी ऑप्शन राजा मान सिंह प्रथम ने आमेर किला बनवाया था। दोस्तों यूनेस्को ने आमेर दुर्ग को विश्व विरासत धरोहर सूची में शामिल किया है। बी ऑप्शन याद रखिएगा, राजा मान सिंह प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे? दोस्तों टोटल 16 महाजनपद थे आपका प्राचीन भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शताब्दी में भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई थी? दोस्तों भक्ति आंदोलन की जो शुरुआत है वो 7वीं सदी में हुई थी। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर फ्रेंड्स होगा। अगला है, चौसा के युद्ध में हुमायूं को किसने हराया था? दोस्तों हुमायूं को शेर शाह सूरी ने हराया था। Option number D Sher Shah Suri आपका राइट आंसर होगा। और 1540 ईस्वी में जो शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में युद्ध हुआ था चौसा का, इसमें हुमायूं पराजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष किया था? दोस्तों 1526 ईस्वी में बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था। सी ऑप्शन आपका 1526 करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। अगला है, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? दोस्तों दिल्ली का लाल किला जो है वो शाहजहां ने बनवाया था। सी ऑप्शन शाहजहां आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। दोस्तों लाल किला इसका नाम इसलिए हुआ कि ये लाल पत्थर से बना हुआ था, इसलिए इसे लाल किला कहा जाता है। नेक्स्ट है, गुरु नानक का जन्म स्थान कौन सा था? दोस्तों तो गुरु नानक का जन्म स्थान था तलवंडी। डी ऑप्शन तलवंडी, ये करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। और गुरु नानक जो है ये सिखों के प्रथम गुरु थे। अगला है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? दोस्तों गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी 1699 ईस्वी में। सी ऑप्शन गोविंद सिंह आपका राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, सिख गुरु जिन्होंने जफरनामा को फारसी में लिखा था, दोस्तों वो थे आपका Guru Gobind Singh. Option number C Guru Gobind Singh correct answer देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, सिख गुरु जिसने बाबर की आत्मकथा को लिखा था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों गुरु अंगद देव जो है इन्होंने बाबर की आत्मकथा को लिखा था। ए ऑप्शन यहाँ पे गुरु अंगद देव करेक्ट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र सिख राज्य का संस्थापक कौन था? दोस्तों ये थे आपका Maharaja Ranjit Singh. Option number D Maharaja Ranjit Singh correct answer आपका है। अगला है, निम्नलिखित में से अंतिम सिख गुरु कौन था? फ्रेंड्स ये थे आपका Guru Gobind Singh. Option number C Guru Gobind Singh correct answer यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने किस वर्ष की थी? दोस्तों ये की थी आपका 1699 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी 1699 ईस्वी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकाल तख्त किसके द्वारा बनाया गया था? दोस्तों ये हरगोविंद सिंह के, गुरु हरगोविंद सिंह के द्वारा अकाल तख्त बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक का उत्तराधिकारी कौन था? दोस्तों गुरु हर गुरु नानक के अगर हम उत्तराधिकारी की बात करें तो गुरु अंगद देव जो थे ये इनके उत्तराधिकारी थे और अंगद देव के जो उत्तराधिकारी थे दोस्तों वो थे आपका अमरदास। तो ए ऑप्शन गुरु अंगद देव, इनका शासनकाल 1538 से 1552 तक था। तो ए ऑप्शन आपका दोस्तों राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? दोस्तों ये है आपका Guru Granth Sahib. D option Guru Granth Sahib right answer friends होगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी? दोस्तों गुरु रामदास ने अमृत शहर की स्थापना की थी, अमृतसर शहर की। Option number B Guru Ramdas दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने जफरनामा को फारसी में लिखा था? दोस्तों ये लिखा था आपका गुरु गोविंद सिंह ने। Option number C Guru Gobind Singh यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने किस वर्ष की थी? दोस्तों ये की थी आपका 1699 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी 1699 राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? दोस्तों अल बरूनी जो है ये महमूद गजनी के साथ में भारत आया था। ए ऑप्शन महमूद गजनी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व विरासत सूची में है? तो ये है आपका दोस्तों हम्पी। दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन भी करेक्ट आंसर होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें विश्व विरासत सूची की, कि इसमें से सभी विश्व विरासत सूची में शामिल हैं, चारों खजुराहो भी है, नालंदा के अवशेष भी हैं, हम्पी भी है और ताजमहल भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों खजुराहो मंदिर जो है इसका निर्माण करवाया था आपका चंदेल राजपूत ने। D option Chandel Rajput right answer होगा। दोस्तों खजुराहो जो है ये मध्य प्रदेश का एक जिला है जिसका नाम है छतरपुर, वहाँ पर स्थित है और इसका जो निर्माण है चंदेल राजपूतों ने 950 से 1050 ईस्वी के मध्य में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थापत्य बारहवीं सदी में नहीं बनाया गया था? तो, तो ये है आपका कोणार्क का सूर्य मंदिर। दोस्तों कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वो तेरहवीं सदी में बनाया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संत कबीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? दोस्तों वाराणसी में संत कबीर का जन्म हुआ था। B option Varanasi correct answer है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित विदेशी भाषाओं में से कौन सी भाषा मुगल शासन काल में भारत के दरबार में व्यापक रूप से प्रचलित थी? तो ये थी दोस्तों आपका फारसी भाषा। ऑप्शन नंबर बी फारसी राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ मूव करते हैं। अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? दोस्तों अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। सी ऑप्शन मोइनुद्दीन चिश्ती यानी जिसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों इन्हें गरीब नवाज के नाम से भी जाना जाता है। तो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल को डिजाइन करने वाला वास्तुकार कौन था? दोस्तों ये था आपका Ustad Ahmad Lahori. Option number B Ustad Ahmad Lahori, B option आपका राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, असम राज्य का नाम उस जनजाति पर रखा गया था जिसने उस क्षेत्र को जीता था। यह काबिल कहाँ से आया था दोस्तों? यह कबीला जो है ये आया था फ्रेंड्स आपका श्याम, जो कि थाईलैंड से है। दोस्तों श्याम जनजाति के नाम पर भारत के एक राज्य का नाम असम जो है, यह जाति जो है थाईलैंड से संबंधित है। और थाईलैंड का जो प्राचीन नाम था वो भी दोस्तों आपका श्याम देश देखने को मिलेगा। D option Siam correct answer दोस्तों हो जाएगा। अगला है, रणथंभौर क्या था? दोस्तों रणथंभौर क्या था?
एक राजपूत दुर्ग है जिसे रणथंभौर कहते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे रणथंभौर राइट आंसर दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल के दौरान एक विदेशी यात्री भारत आया था और उसने एक विशेषज्ञ के रूप में तख्ते ताउस यानी कि मयूर सिंहासन का वर्णन किया, उसका नाम क्या था? दोस्तों उसका जो नाम था आपका Tavernier. Option number C Tavernier right answer दोस्तों होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मुगल भवनों में से किसके विषय में एक अनन्य विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है? दोस्तों ये बताई जाती है आपका ताजमहल के लिए। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों लंबाई और चौड़ाई में दोस्तों ये टोटल बराबर है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। अगला है, किस प्रसिद्ध शासक ने कुतुब मीनार को पूरा करवाया था? दोस्तों ये करवाया था आपका इल्तुतमिश ने। ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश ने इसका पूरा करवाया था। दोस्तों इसका जो निर्माण है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ करवाया था, लेकिन इसको जो पूर्ण है वो इल्तुतमिश ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा किसने लिखा? तो दोस्तों अकबरनामा जो है ये अबुल फजल ने लिखा था। C option Abul Fazl right answer होगा। अगला है, मुगल काल का पहला भारतीय हिंदी विद्वान कौन था? ऑप्शंस में है आपका मलिक मोहम्मद जायसी, अब्दुल रहीम खाने खाना, सी ऑप्शन है मुल्ला वजही और डी है चंदवर दाई। तो दोस्तों मलिक मोहम्मद जायसी जो है ये मुगल काल के पहले भारतीय हिंदी विद्वान थे। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा। अगला है, रामायण को फारसी में अनुवाद किसने करवाया था? दोस्तों इसको जो फारसी में अनुवाद है ये करवाया था आपका बदायूनी ने। Option number B Badayuni correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुविख्यात संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल से संबंधित है? दोस्तों ये अकबर के शासनकाल से संबंधित है। दोस्तों तानसेन के अगर हम मूल नाम की बात करें तो इनका मूल नाम था रामतनु पांडे। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि तानसेन का वास्तविक नाम क्या था। दोस्तों याद रखिएगा रामतनु पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? दोस्तों तो बड़ा इमामबाड़ा जो है ये लखनऊ में स्थित है। B option Lucknow correct answer दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद किसके द्वारा निर्माण करवाया गया था दोस्तों? तो इस मस्जिद का जो निर्माण है ये करवाया गया था आपका कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। Option number A Qutubuddin Aibak दोस्तों राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। दोस्तों कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद और अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। दोस्तों ये गुलाम वंश का प्रथम शासक था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण कराया था? दोस्तों ये करवाया था आपका बुलंद दरवाजे का। ऑप्शन नंबर बी बुलंद दरवाजा आपका राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी आपका Persian. Option number B Persian right answer होगा। मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस भाषा का नाम बताइए जब मुगल शासनकाल के दौरान शिविर भाषा के रूप में प्रयोग किया गया था, तो वो है दोस्तों आपका Urdu. Option number D Urdu right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? दोस्तों वो था आपका Bhadrabahu. Option number D Bhadrabahu right answer दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है। दोस्तों मोती मस्जिद जो है ये फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है, ये आपको आगरा में देखने को मिलेगी। Option number B Agra Moti Masjid correct answer होगा। इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। आगे बढ़ते हैं, गीत गोविंद के लेखक कौन है? बहुत ही फेमस बुक है, आपको ये बताना है गीत गोविंद के लेखक कौन है। दोस्तों जयदेव जो है इन्होंने बारहवीं सदी में गीत गोविंद की रचना की थी और इसमें भगवान कृष्ण और राधा और गोपियों के संबंधों की व्याख्या की गई है। तो ए ऑप्शन क्या होगा आपका? जयदेव जो है दोस्तों ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? दोस्तों सल्तनत की जो राजकीय भाषा थी वो थी आपका Persian. Option number A Persian correct answer होगा। अगला है, इनमें से किस शहर में मोती मस्जिद स्थित है? जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, आगरा में मोती मस्जिद स्थित है और इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था पंद्रह सोलह सौ अड़तालीस से चौवन के बीच में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने हिंदी संगीत की रचना की थी? दोस्तों जहांगीर ने हिंदी संगीत की रचना की थी। Option number C Jahangir right answer दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, राज तरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों? तो राज तरंगिणी जो है ये कल्हण, अल बरूनी, हिंदी और अरबी आपके सामने ऑप्शंस में है। दोस्तों ये पूछा है किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों, तो राज तरंगिणी जो है ये कल्हण के द्वारा लिखी गई थी। कश्मीरी इतिहासकार कल्हण जो है ये सुप्रसिद्ध जो राज तरंगिणी है जिसका जिसको 1148 से 50 के बीच में लिखा गया था दोस्तों, ये लिखी गई थी आपका कल्हण के द्वारा। ए ऑप्शन यहाँ पे कलहण दोस्तों राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में बीबी का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों औरंगाबाद में बीबी का मकबरा स्थित है। B option Aurangabad correct answer आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे तृतीय ए हिंद के नाम से जाना जाता है? दोस्तों अमीर खुसरो को तृतीय ए हिंद के नाम से जाना जाता है। Option number B Amir Khusro correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? दोस्तों जहांगीर का मकबरा जो है ये लाहौर में स्थित है। C option Lahore right answer दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, बीजापुर अपने दोस्तों किसके लिए जाना जाता है? तो बीजापुर जो है ये गोल गुंबद के लिए जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी गोल गुंबद दोस्तों राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अकबर का मकबरा किस स्थान में स्थित है? यहाँ पे ऑप्शंस में है सिकंदरा, आगरा, फतेहपुर सिकरी और इलाहाबाद। तो दोस्तों अकबर का जो मकबरा है वो आपको सिकंदरा में देखने को मिलेगा। ए ऑप्शन सिकंदरा दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसने अपना मकबरा स्वयं अपने मकबरे का जो निर्माण है ये शुरू करवाया था और मकबरा के बीच में फ्रेंड्स इसकी मृत्यु हो गई और उसके बाद जो इसका पुत्र था जहांगीर, उसने इसके मकबरे को पूरा करवाया था। तो सिकंदरा में इसका मकबरा देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, शाहजहां ने ताजमहल दोस्तों किसकी याद में बनवाया था? तो मुमताज महल की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, आगरे का किला किसके द्वारा बनवाया गया था दोस्तों? तो आगरे के किले की अगर हम बात करें तो ये अकबर के द्वारा बनवाया गया था और आगरे का जो किला है जैसे ताजमहल जो है उसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, जंतर मंतर कहाँ पर है? ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो दोस्तों जंतर मंतर आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगर अलग अलग जगह की बात करें तो जंतर मंतर जो है वो दिल्ली, मथुरा, जयपुर और उज्जैन और वाराणसी में है। लेकिन सबसे बड़ा जो जंतर मंतर है वो दोस्तों राजस्थान जयपुर में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, रामचरितमानस एक महाकाव्य है जो किस भाषा में लिखी गई है? तो फ्रेंड्स रामचरितमानस जो है ये संस्कृत में लिखी गई थी। दोस्तों इसकी जो रचना है वो गोस्वामी तुलसीदास ने सोलहवीं सदी में की थी। दोस्तों अवधी भाषा में ये लिखी गई थी। क्या होगा इसका right answer? Option number C Awadhi भाषा में रामचरितमानस लिखी गई थी। अगला है, हवा महल किसने बनवाया था?
दोस्तों हवा महल जो है इसको महाराजा प्रताप सिंह ने बनवाया था। Option number B Maharaja Pratap Singh correct answer यहाँ पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? दोस्तों ये बनवाया गया था आपका हमीदा बानू बेगम के द्वारा। Option number B Hamida Banu Begum के द्वारा पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में इसका निर्माण करवाया गया था। नेक्स्ट है, जोधपुर का किला किसने बनवाया था दोस्तों? तो जोधपुर का जो किला है वो राव जोधा जी ने बनवाया था। C option Rao Jodha ji right answer दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विश्व विरासत स्थल इल्तुतमिश के मकबरा या फिर परिसर में शामिल है? तो ये है आपका Qutub Minar. Option number C Qutub Minar right answer दोस्तों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विश्व विरासत स्थल अलाई दरवाजा दोस्तों परिसर में शामिल है? ऑप्शंस पे है यहाँ पे आपका हुमायूं का मकबरा, बी ऑप्शन है महाबोधि मंदिर परिषद, सी है कुतुब मीनार और डी है लाल किला। तो सी ऑप्शन कुतुब मीनार जो है वो इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस विश्व विरासत स्मारक को मुगलों का कब्रिस्तान कहा जाता है? दोस्तों ये कहा जाता है आपका हुमायूं के मकबरे को। ए ऑप्शन हुमायूं का मकबरा दोस्तों राइट आंसर यहाँ पे होगा। अगला क्वेश्चन है, मोती मस्जिद इनमें से किस विश्व विरासत या फिर धरोहर स्थल में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों आपका लाल किले में। डी ऑप्शन लाल किला करेक्ट आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगला है, सलीम चिश्ती की समाधि या फिर दरगाह कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये आगरे के किले में स्थित है। डी ऑप्शन आगरा का किला आपका राइट आंसर यहाँ पे होगा। अगला क्वेश्चन है, दीवान ए खास इनमें से किस स्मारक में बना है? दोस्तों ये बना है आपका लाल किला परिसर में। ऑप्शन नंबर डी लाल किला परिसर राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। दीवान ए खास जो है इसका निर्माण सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में जो मुगल बादशाह था जिनका नाम था शाहजहां, दोस्तों आगरा के लाल किले में इसे बनवाया गया था। दोस्तों यह एक सफेद संगमरमर से निर्मित एक आयताकार इमारत है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान में बुलंद दरवाजा का मुख्य द्वार है? दोस्तों जहां पे बुलंद दरवाजा होगा मुख्य द्वार भी वहीं पे होगा। सी ऑप्शन फतेहपुर सीकरी जो है ये आपका राइट आंसर दोस्तों देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, जामा मस्जिद किस विश्व विरासत स्थल में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये स्थित है आपका फतेहपुर सीकरी में। Option number A Fatehpur Sikri correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं की आत्मकथा किसके द्वारा लिखी गई?
इनकी बहन जिनका नाम था गुलबदन बेगम, दोस्तों हुमायूं की बहन का नाम था, उन्होंने इनकी आत्मकथा लिखी थी हुमायूं की। तो D option Gulbadan Begum right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप में कौन सा पहला बगीचा मकबरा था? दोस्तों ये था आपका हुमायूं का मकबरा, ऑप्शन नंबर बी हुमायूं का मकबरा राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। इसका निर्माण जो है इनकी पत्नी जिनका नाम था हमीदा बानो, उन्होंने 1570 ईस्वी में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विश्व विरासत स्थल का निर्माण यमुना नदी के किनारे किया गया है? दोस्तों ये किया गया आपका ताजमहल का, option number A Taj Mahal right answer दोस्तों होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा option number B Shahjahan. Next question देखते हैं, सही क्रम में व्यवस्थित करना है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निजामुद्दीन औलिया, उसके बाद कबीर, फिर मीराबाई और फिर तुलसीदास। ए ऑप्शन आपका दोस्तों राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे इनके जन्म के हिसाब से बात किया गया है तो इनका जन्म जो है ये 1236 ईस्वी में हुआ था। कबीर का जन्म हुआ था दोस्तों चौदह सौ चालीस ईस्वी में और मीराबाई का जन्म हुआ था चौदह सौ अंठानवे में और तुलसीदास का जो जन्म है दोस्तों वो हुआ था पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा सूफी संत के साथ संबंधित है? तो ये है दोस्तों आपका खान का, ऑप्शन नंबर सी खान का राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पहलू दोनों भक्ति आंदोलनों और सूफी आंदोलनों दोनों में समान है, समान नहीं है? तो दोस्तों ये है आपका मूर्तियों की पूजा, यानी कि दोस्तों मूर्ति पूजा जो है ये भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन में समान नहीं है। दोस्तों दोनों ही आंदोलनों में मूर्ति पूजा का जो है ये विरोध किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र का सबसे महान कवि कौन था? तो फ्रेंड्स ये था आपका Tukaram, option number B Tukaram right answer होगा। अगला है, प्रसिद्ध भक्ति संत जो मेवाड़ के शाही परिवार से संबंधित थे, तो ये थे फ्रेंड्स आपका मीराबाई, सी ऑप्शन मीराबाई जो है ये राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला भक्ति आंदोलन किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये रामानुज के द्वारा आयोजित किया गया था, डी ऑप्शन रामानुज यहाँ पे राइट आंसर होगा। दोस्तों बारहवीं सदी में भक्ति आंदोलन के प्रतिपादक महान वैष्णव गुरु जो है रामानुज थे और इनका जो जन्म है वो तमिलनाडु राज्य के पेरम्बटूर में हुआ था। अगला है, वह सूफी संत जिसने बताया कि भक्ति संगीत के माध्यम से भगवान के पास जाने का एकमात्र तरीका था।
ये थे फ्रेंड्स आपका Baba Farid. B option Baba Farid right answer यहाँ पे हो जाएगा। अगला है, महाराष्ट्र में भक्ति पंथ किसके शिक्षा प्रचार के साथ फैला था? तो ये संत तुकाराम के साथ फैला था। ऑप्शन नंबर ए संत तुकाराम जो है ये करेक्ट आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अजमेर में किस सूफी फकीर की दरगाह है? ऑप्शंस में है बाबा फरीद, बी है कुतुबुद्दीन, सी है मोइनुद्दीन चिश्ती और डी है शेख बहाउद्दीन। तो दोस्तों अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। सी ऑप्शन यहाँ पे मोइनुद्दीन चिश्ती राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे प्रमुख सूफी पूजा गृह कहाँ पर है? तो ये है दोस्तों आपका मोइनुद्दीन चिश्ती, जो कि आपको अजमेर शरीफ दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में चार मठ किसके द्वारा स्थापित किए गए थे? दोस्तों आदि शंकराचार्य के द्वारा चार मठ स्थापित किए गए थे। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, संत कबीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? दोस्तों बनारस में इनका जन्म हुआ था। Option number B Banaras right answer friends हो जाएगा। और ये है फ्रेंड्स आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित दार्शनिक और उनके दर्शन समूह में गलत जोड़ा ज्ञात करना है। तो इसमें जो राइट आंसर है वो होगा आपका सी चैतन्य विशिष्ट द्वैत। दोस्तों चैतन्य स्वामी के दार्शनिक सिद्धांत को हम अचिंत्य भेदाभेदवाद के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर दोस्तों होगा। और ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सपोर्ट तो कर ही सकते हो, लाइक ज़रूर करिए दोस्तों। और सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.